माननीय अध्यक्ष जी।
धन्यवाद अध्यक्ष जी। अध्यक्ष जी, विश्वास मत पर जो चर्चा आज प्रधानमंत्री जी के बहुत संक्षिप्त भाषण से शुरू हुई, वो मेरे वरिष्ठ साथी आदरणीय जसवंत सिंह जी के धारदार तर्कों से आगे बढ़ती हुई विभिन्न आयामों को छूती हुई मुझ तक पहुंची है। मैं विश्वास मत का विरोध करने के लिए खड़ी हुई हूं। हर वक्ता ने चर्चा की शुरुआत जनादेश की व्याख्या करते हुए की। दो परस्पर विरोधी व्याख्याएं इस सदन में जनादेश की रखी गई हैं। सत्ता पक्ष का कहना है कि यह जनादेश गठबंधन की सरकार के लिए था, कोएलिशन के लिए था। मेरी ओर से प्रश्न पूछा गया है कि क्या यह जनादेश congress के साथ कोएलिशन के लिए था? ये प्रश्न अभी तक अनुत्तरित है।
देखा, सबको देखा, लिस्ट है सब।
मैं उम्मीद करूंगी कि कल प्रधानमंत्री जवाब देते हुए अपनी बात इससे शुरू करें कि क्या ये जनादेश congress के साथ कोएलिशन के लिए था।
Next is consider. This is the list. Rajesh हो गया, अभी sushma हो रहा है, कंसीडर। नेक्स्ट।
अध्यक्ष जी, जनादेश की जो व्याख्या चाहें आप स्वीकार करें, लेकिन एक दृश्य जो इस सदन में उपस्थित हो रहा है उसकी अनदेखी आप नहीं कर सकते। आज से पहले इस सदन में एक दल की सरकार होती थी और बिखरा हुआ विपक्ष होता था, लेकिन आज बिखरी हुई सरकार है और एकजुट विपक्ष है। क्या ये दृश्य अपने आप में जनादेश की अवहेलना की खुली कहानी नहीं कह रहा? लेकिन अध्यक्ष जी, ये इतिहास में पहली बार नहीं हुआ जबकि राज्य का सही अधिकारी अपने राज्याधिकार से वंचित कर दिया गया। त्रेता में यही घटना राम के साथ घटी थी। राज तिलक करते करते वनवास दे दिया गया। द्वापर में यही घटना धर्मराज युधिष्ठिर के साथ घटी थी, जब धूर्त शकुनी की दुष्ट चालों ने जब धूर्त शकुनी की दुष्ट चालों ने राज्य के अधिकारी को राज्य से बाहर कर दिया था। अध्यक्ष जी, यदि एक मंथरा और एक शकुनी राम और युधिष्ठिर जैसे महापुरुषों को सत्ता से बाहर कर सकते हैं, तो हमारे खिलाफ तो कितनी मंथराएं और कितने शकुनी इकट्ठे, हम राज्य में बने कैसे रह सकते थे? अध्यक्ष जी, शायद राम राज्य और सुराज्य की नियति ही यही है।
Please. Come on. Don't make your speech so interesting.
अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी, रामराज्य और सुराज्य की शायद नियति ही ये है कि वो एक बड़े झटके के बाद मिलता है, और इसीलिए मैं पूरे विश्वास से कहना चाहती हूं, पूरे विश्वास से कहना चाहती हूं कि जिस दिन अट्ठाईस तारीख की दोपहर को मेरे आदरणीय नेता अटल बिहारी वाजपेयी ने इस सदन में प्रधानमंत्री पद से अपने त्याग पत्र की घोषणा की थी, हिंदुस्तान में उस दिन राम राज्य की भूमिका तैयार हो गई थी।
Please.
हिंदुस्तान में उस दिन स्वराज्य की नींव पड़ गई थी। दूरदर्शन के सामने जीवंत प्रसारण देखने वाला हिंदुस्तान का वो मतदाता उनके त्याग पत्र की घोषणा के साथ कराह उठा था, ये अन्याय हुआ है, अन्याय हुआ है। लेकिन अध्यक्ष जी, अन्यायी कभी ये स्वीकार नहीं करता कि वो अन्याय कर रहा है। अन्यायी तो अपने स्वार्थ को सिद्धांत का बाना पहनाकर इस तरह प्रस्तुत करता है जैसे सबसे बड़ा न्याय कर रहा है। और यही सदन में घटा, यही सदन में घटा। धर्मनिरपेक्षता का बाना पहनकर हम पर सांप्रदायिकता का आरोप लगाकर ये तमाम लोग एक साथ हो गए, एकजुट हो गए। कहा था मेरे नेता ने उस समय, धर्मनिरपेक्षता बनाम सांप्रदायिकता पर राष्ट्रीय बहस होनी चाहिए। चाहते हैं हम हम चाहते हैं कि इस देश के संविधान निर्माताओं ने धर्मनिरपेक्षता की क्या कल्पना की थी और इस देश के शासकों ने उसे किस स्वरूप में ढाल दिया, इस पर राष्ट्रीय बहस होनी चाहिए। अध्यक्ष जी, हम सांप्रदायिक हैं, हाँ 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 हाँ, हम सांप्रदायिक हैं क्योंकि हम वंदे मातरम गाने की वकालत करते हैं। हम सांप्रदायिक हैं क्योंकि हम राष्ट्रीय ध्वज के सम्मान के लिए लड़ते हैं। हम सांप्रदायिक हैं क्योंकि हम धारा तीन सौ सत्तर को समाप्त करने की मांग करते हैं। हम सांप्रदायिक हैं, हम सांप्रदायिक हैं क्योंकि हम हिंदुस्तान में गोरक्षा के वंश और वर्धन का की वकालत करते हैं।
हाँ अध्यक्ष जी, हम सांप्रदायिक हैं क्योंकि हम हिंदुस्तान में समान नागरिक संहिता बनाने की बात करते हैं। हम सांप्रदायिक हैं अध्यक्ष जी क्योंकि हम कश्मीरी शरणार्थियों के दर्द को जबान देने की बात करते हैं। अध्यक्ष जी, ये सेकुलर है, ये धर्मनिरपेक्ष है। दिल्ली की सड़कों पर तीन हजार सिखों का कत्लेआम करने वाले ये congress वाले सेकुलर। अध्यक्ष जी, आप तो साक्षी हैं। मुस... सुनिए सुनिए भगवती जी का बोलिए।
हाँ बोलिए, क्या व्यवस्था है
क्या मैं हिंदू नहीं हूँ? मुझको मंदिर जाने से रोका गया और मुझको चमैनिया मार मुस्लिम का देश देकर करते हैं, देश देकर बच्चा देने की बात को बस करती है और तीस दिन के बाद हरिजनों को अछूत मानती है, अछूत।
इसमें? क्या व्यवस्था है? बैठिए, कोई कोई व्यवस्था नहीं है, बैठिए, चलिए, कोई कोई व्यवस्था का प्रश्न नहीं है, चलिए आप।
अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी, मैं भगवती देवी जी की जानकारी के लिए बता दूं, bharatiya janata party ने तो राम मंदिर का शिलान्यास एक हरिजन से करवाया था। कौन रोकता है आप? अध्यक्ष जी, हरिजन। अध्यक्ष जी, मैं कह रही थी ये सेकुलर हैं, ये congress जन। दिल्ली की सड़कों पर तीन हजार सिखों का कत्लेआम करने वाले ये कांग्रेसमैन सेकुलर हैं और आप आप बिहार के साक्षी हैं। अध्यक्ष जी, मुस्लिम और यादव का जोड़ बैठाकर माई की राजनीति करने वाले ये जनता दल वाले सेकुलर हैं।
हाँ क्या?
सभापति जी, मैं मैं नहीं जानता कि सदन में कितने अध्यक्ष काम कर रहे हैं। मैं केवल आपसे निवेदन कर रहा था कि कोई सदस्य अगर बोल रहा हो तो दूसरे सदस्यों को कम से कम हमारे जैसे लोगों को ये अनुमति देनी चाहिए कि उनकी बात हम सुन सकें। मैं नहीं जानता किस रोष में ये लोग बोल रहे हैं। आपसे बहुत से रोष वालों को मैंने देखा है, वो रोष हमको मत दिखाइए। इसलिए मैं तो मैं तो सभापति जी केवल ये कह रहा था, जब sushma जी बोल रही हैं तो उनकी बात को सुनना चाहिए और जिनको उत्तर देना हो उनको उत्तर देना चाहिए।
हाँ
अध्यक्ष जी, मैं इनके सेकुलर क्रेडेंशियल्स का जिक्र कर रही थी। अध्यक्ष जी, अपने वोट बैंक को खुश करने के लिए निर्दोष राम भक्तों पर गोलियों से भूनने वाले ये सपा वाले सेकुलर हैं। चकमा शरणार्थियों को भगाने वाले और घुसपैठियों को बसाने की वकालत करने वाले ये वामपंथी सेकुलर हैं। सच्चाई तो यह है अध्यक्ष जी कि हम
आप कंटिन्यू करिए।
सच्चाई तो यह है अध्यक्ष जी कि चूंकि हम अपने हिंदू होने पर शर्म महसूस नहीं करते, इसलिए हम कम्युनल हैं, इसलिए हम सांप्रदायिक हैं। और इस देश में जब तक आप अपने हिंदू होने पर शर्मिंदगी महसूस नहीं करते, आपको इन तथाकथित बुद्धिजीवियों से सेकुलर होने का सर्टिफिकेट नहीं मिल सकता। अध्यक्ष जी, सेकुलरिज्म की हमारी परिभाषा यह है कि एक हिंदू अच्छा हिंदू हो, एक मुसलमान अच्छा मुसलमान, एक सिख अच्छा सिख हो, एक ईसाई अच्छा ईसाई, और सब अपने अपने पंथों का अनुसरण करते हुए एक दूसरे के धर्मों का आदर करें। ये हमारी परिभाषा है। लेकिन इनका सेकुलरिज्म इनका सेकुलरिज्म हिंदू को गाली देने से शुरू होता है, और अगर आप उस गाली देने के कार्यक्रम में शिरकत नहीं करते तो आप सेकुलर हो ही नहीं सकते। और मैं कहना चाहती हूं, सरकार या ना सरकार, हमें सेकुलरिज्म की ये परिभाषा मान्य नहीं। अध्यक्ष जी, आज से पहले तो केवल हिंदुत्व पर प्रश्न चिन्ह लगाया जाता था, हिंदुत्व शब्द के हमसे मायने पूछे जाते थे, लेकिन पिछले विश्वास मत पर चर्चा सुनते सुनते मेरी आंखें डबडबा गई जब इस हाँ जब इस सदन में भारतीयता शब्द पर भी प्रश्न चिन्ह लगा। आज से पहले तो कहते थे इंडियननेस, इंडियन नेशनैलिटी की बात कर सकते हो, लेकिन इसी सदन में चर्चा के दौरान कहा गया, मैं तो बहुत कद्र करती हूँ मुरासोली मारन जी की, लेकिन उन्होंने कहा we are different, you are different. आप कौन सी संस्कृति की बात कर रहे हैं? भारत, भारतीय, भारतीयता क्या होती है? मुझे था शायद इनमें से कोई बोलेगा। एक उम्मीद चंद्रशेखर जी से जरूर थी, पता नहीं क्यों कौरवों की सभा के भीष्म पितामह की तरह आप भी मौन साधे रहे, आप भी बोले नहीं। अध्यक्ष जी, मैं अपने मित्र मुरासोली मारन जी से बहुत अदब से ये कहना चाहूंगी, भारतीयता के माने कहीं पूछने जाने की जरूरत नहीं है। अरे भारतीयता का अर्थ यही है कि भंगड़े से भरतनाट्यम तक सारे नृत्य भारतवर्ष के नृत्य हैं। भारतीयता के माने ये हैं कि जम्मू के राजमा चावल और पंजाब की मक्की की रोटी से लेकर दक्षिण के इडली डोसे तक सारे आहार भारतवर्ष के आहार हैं। भारतीयता का अर्थ यही है कि अमरनाथ से लेकर रामेश्वरम तक सारे तीर्थ भारतवर्ष के तीर्थ हैं। आप पूछते हैं कि एक संस्कृति के क्या मायने हैं?
Are not Indian. They originated from America.
Yes!
अध्यक्ष जी, एक संस्कृति के मायने यही हैं कि शिव का भक्त अमरनाथ का जल लेकर रामेश्वरम के पैर पखारता है। ये एक संस्कृति के कारण हुआ है कि पश्चिम बंगाल में जन्मे हुए एन सी चटर्जी अपने बेटे का नाम सोमनाथ रखते हैं। यही है एक संस्कृति, यही है एक संस्कृति, यही है भारतीय, यही है एक संस्कृति, यही है एक संस्कृति।
आडवाणी तो हमको ही चुना था।
मुझे संस्कृति का उदाहरण कहीं शब्दकोशों में देखने की जरूरत नहीं है, वो इस सदन में परिलक्षित होती है। लेकिन अध्यक्ष जी, सवाल ये है कि ये किसी सांप्रदायिकता के नाम पर इकट्ठे नहीं हुए हैं, ये भी एक ओढ़ा हुआ बाना है। ये इकट्ठे हुए हैं अपने गुनाहों के कारण, ये इकट्ठे हुए हैं एक दूसरे को बख्श देने की सौदेबाजी के कारण। जी हां, ये अपने अपराधों के बेपर्दा होने के भय से इकट्ठे हुए हैं। अध्यक्ष जी, ये सांप्रदायिकता के नाम पर हुई हुई साझेदारी नहीं है। अध्यक्ष जी, ये चारा कांड और हवाला कांड की साझेदारी है।
And at whom you have referred to Saudabaji?
मैंने चारा कांड और हवाला कांड कहा तो आपको पता लग जाना चाहिए।
Who are indulging in Saudabaji?
ये चारा कांड और हवाला कांड की साझेदारी है तो सोमनाथ जी को उठना ही नहीं चाहिए, इशारा समझना चाहिए मैं किसकी साझेदारी की तरफ जिक्र कर रही हूं। अध्यक्ष जी, ऐसे नहीं हुआ कि कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में एक शब्द करप्शन के पेंडिंग केसेस के बारे में नहीं है, ये ऐसे ही हो गया। आखिर चार लोग बैठे, सारी चीजों पर चर्चा हुई, लेकिन पूरे प्रोग्राम में से बोफोर्स गायब है, सेंट किट्स गायब है, जे एम एम गायब है, शुगर स्कैंडल गायब है, P S U disinvestment scam गायब है। अरे जिनका ढिंडोरा पीट के चुनाव में गए थे, Narasimha Rao epitome of corruption की चार्जशीट निकालकर चुनाव में गए थे, आज उसके ऊपर एक शब्द भी नहीं। और यूरिया स्कैम के ऊपर कहते हैं प्रधानमंत्री, law will take its own course, कोई बचेगा नहीं। केवल मुक्के मारकर कह देने से ये नहीं होगा अध्यक्ष जी, आचरण क्या बोलता है ये देखने वाला है। आज भी यूरिया स्कैम में, आज भी यूरिया स्कैम में अफसर पकड़े गए हैं, लेकिन दोनों के रिश्तेदार, दोनों के रिश्तेदार अभी नहीं पकड़े गए। पांच दिन का समय दिया गया, आखिर क्यों? इसलिए मैं कहती हूं ये साझेदारी सांप्रदायिकता के नाम पर नहीं हुई है, ये साझेदारी एक दूसरे को माफ करने के सिद्धांत के नाम पर की गई साझेदारी। अध्यक्ष जी, ये कहते हैं, रामविलास पासवान कहते हैं ये सरकार चलेगी। आज यहां कहा जाता है ये सरकार चलेगी नहीं, दौड़ेगी, पांच साल तक रहेगी। अरे मैं पूछना चाहती हूं, मैं पूछना चाहती हूं, मैं पूछना चाहती हूं अध्यक्ष जी, मैं पूछना चाहती हूं, मैं मेरे नेता ने तो नहीं कहा, बयान तो पहला बीजू पटनायक का आया, बीजू पटनायक का आया पहला बयान, this government will not last. किस घटक के हैं वो? भाजपा के। बुद्धदेव भट्टाचार्य का बयान आया, हाँ वही मैं कह, बुद्धदेव आचार्य का बयान आया, this government will not last for six months. वो किस घटक के हैं? भाजपा के। अध्यक्ष जी,
Okay, you stand corrected.
अध्यक्ष जी मुझे करेक्ट करने की क्या जरूरत है? पहली स्टेटमेंट छपी उसका जिक्र मैंने कर दिया, डिनायल इन्होंने किया उसका जिक्र इन्होंने कर दिया, दोनों चीज रिकॉर्ड पर आ जाएंगी, इसमें क्या दिक्कत?
हाँ, आगे बढ़िए, आगे बढ़िए।
नरसिंह राव जी के हवाले से कहा गया कि चुनाव के लिए सात महीने से एक, एक साल के बीच में तैयार रहना चाहिए। ये बयान भाजपा की तरफ से तो नहीं आया। इतने अंतर विरोधों के साथ जो सरकार चल रही है, क्या सांझ है नारायण दत्त तिवारी और मुलायम सिंह यादव में? मैं पूछना चाहती हूँ, क्या सांझ है? आ गए बीजू पटनायक जी, क्या सांझ है आदरणीय बीजू पटनायक जी आप में और जेबी पटनायक में क्या सांझ है?
नहीं नहीं, इधर एड्रेस करिए आप। नहीं नहीं नहीं, sushma जी, sushma जी आप इधर एड्रेस करिए।
अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी, चारे और खाद के अलावा क्या सांझ है राम लखन सिंह यादव और लालू यादव में? क्या सांझ है ममता बनर्जी और सोमनाथ चटर्जी में? मैं पूछना चाहती हूं, उत्तराखंडी महिलाओं के सम्मान का सौदा करके नारायण दत्त तिवारी मुलायम सिंह की बगल में क्यों बैठे? तमिलनाडु के हितों की अनदेखी करके करुणानिधि ने देवेगौड़ा को नेता क्यों स्वीकार किया? अपने घावों की पीड़ा भूलकर ममता जी, अपने घावों की पीड़ा भूलकर आप सोमनाथ जी के साथ मतदान कैसे कर रही हैं?
हाँ ठीक, हाँ ठीक है, ठीक, बहुत अच्छा।
अध्यक्ष जी, नहीं, मैं एक बात कहती हूँ
ममता जी, आपको बोलना है, इसके लिए एडवांस नोटिस देने की कोई जरूरत नहीं है, उनको बोल लेने दीजिए।
अध्यक्ष जी,
ठीक है, आपका नाम आपकी पार्टी से आएगा तो बोल लीजिएगा, अभी उनको बोल लेने दीजिए।
मैं नाम नहीं, मैं नाम क्यों ले रही हूं, मैं बताना चाहती हूं अध्यक्ष जी, मैं नाम क्यों ले रही हूं। मुझे वो दृश्य मुझे वो दृश्य जस का तस याद है, मेरी आंखों में बसा हुआ है। मैं राज्यसभा की दर्शक दीर्घा में बैठी थी, इसी सदन में इसी सदन में नरसिंह राव जी की सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर मतदान हो रहा था।
कितना?
मैं वहां से बैठी देख रही थी, एक व्हील चेयर के ऊपर ममता जी को लाया गया था, यहीं बैठी थी वो।
चोटों से आए बुखार के कारण कांप रही थी। बराबर में बैठी दो सांसद महिलाओं ने उन्हें लाल कंबल उड़ाया। वहां बैठी हुई मैं उस समय कम्युनिस्टों की हिंसक प्रवृत्ति को कोस रही थी। मुझे मालूम है ममता जी के विरोध के स्वर बहुत मुखर होते हैं, लेकिन हम उनके विरोध के अधिकार को मान्यता देते हैं, हम उनके विरोध के अधिकार को स्वीकृति देते हैं, हम उनकी आवाज को कैद करने के लिए उन पर हमला नहीं करते। इसलिए पूछना चाहती हूं ममता जी से आज, क्या इस सदन में सी पी एम के साथ बैठकर मतदान करेगी और पश्चिम बंगाल में जाकर उनके विरोध की राजनीति करेंगी? ये कैसी सांझ है ममता जी, ये कैसा गठबंधन? अध्यक्ष जी, मैं जिक्र कर रही थी कि केवल व्यक्तियों में अंतर विरोध नहीं है, जो कार्यक्रमों में अंतर विरोध झलकता है वो तो माशाअल्लाह। जब इनका प्रोग्राम आया, मिनिमम प्रोग्राम, मैंने उसको आदि से अंत तक पढ़ा। एक बार मुझे लगा कि कुछ गलत पढ़ा गया, ये हो नहीं सकता। मैंने उसको दोबारा पढ़ा और पढ़ने के तुरंत बाद मेरे मुंह से निकला, वहां भारत के कम्युनिस्ट साथियों, तुमने लेनिन से येल्त्सिन तक का सफर एक ही सप्ताह में पूरा कर लिया। अध्यक्ष जी, अध्यक्ष जी, कोएलिशन के कंस्ट्रेंट्स तो मैं समझ सकती हूँ। कोएलिशन के कंस्ट्रेंट्स होते हैं, मजबूरियां होती हैं, कुछ चीजों को बरतरफ रखना पड़ता है, कुछ चीजों में साझेदारी करनी पड़ती है, मगर कोई शीर्षासन करके कलाबाजी खा जाएगा इसकी उम्मीद नहीं। अध्यक्ष जी, इसमें लिखा है इंश्योरेंस सेक्टर निजीकरण उसका कर दिया जाएगा और फॉरेन कंपनी तक के लिए खोल दिया जाएगा। मैं तो हैरान हुई क्योंकि एक साल पहले की बात मुझे जस की तस याद थी। कहां गए चतुरानंद मिश्र? अध्यक्ष जी, आपके माध्यम से बताना चाहती हूं, मैं राज्यसभा में याचिका समिति की अध्यक्षा थी, कमेटी ऑन पिटिशंस की चेयरपर्सन थी। हमारी समिति के सामने एक याचिका दायर की गई, एक पिटीशन प्रस्तुत की गई, जिसमें यह लिखा गया था कि L I C, G I C, insurance sector को जो प्राइवेटाइज करने की एक सिफारिश मल्होत्रा कमेटी की तरफ से आई है वो लागू न की जाए। ये थी वो पिटीशन। और मैं आपको चौंका दूं ये बात कहकर, वो पिटीशन किसी और ने काउंटर साइन नहीं की थी, एक एम पी को प्रस्तुत करनी पड़ती है। ये संयोग है कि चतुरानंद मिश्र राज्यसभा से मेरे साथ लोकसभा में आए हैं, दो चार दिन में शायद कैबिनेट के मंत्री भी बनने वाले हैं। वो पिटीशन काउंटर साइन की थी चतुरानंद मिश्र ने। और चतुरानंद और अध्यक्ष जी, मुझे कहा गया था कि अगर ये इंप्लीमेंट कर दी गई रिपोर्ट तो इस पिटीशन ये पिटीशन इनफ्रक्चुअस हो जाएगी, इसलिए कम से कम इंटरिम डायरेक्शन गवर्नमेंट को दी जाए कि ये इंप्लीमेंट नहीं हो। पिटीशन कमेटी की अध्यक्षता के नाते मैंने सरकार को डायरेक्शन दी थी कि जब तक इस कमेटी की रिपोर्ट नहीं आ जाए, हम बहुत जल्दी इस कमेटी की रिपोर्ट देंगे, तब तक मल्होत्रा कमेटी की सिफारिशें लागू न की जाए। और इस याचिका समिति नहीं, इस याचिका समिति ने इस याचिका पर रिपोर्ट देने से पहले सारी पॉलिटिकल पार्टीज के लोगों को बुलाया था, सारे राजनीतिक दल के प्रतिनिधि आए थे। इसमें क्या गलत कह रही हूं मैं? अध्यक्ष जी, प्रीमियर घटक इस यूनाइटेड फ्रंट का जनता दल, जिनकी सरकार है, जिनके प्रधानमंत्री हैं।
नहीं नहीं, आप कुछ कहना चाहते हो, आप मिनिस्टर है, बोलिए। अगर कोई ऑब्जेक्शनेबल बात है तो बताइए, अगेंस्ट the rule हो तो बताइए। नहीं, you are minister now. वो रेफर कर रही है एक ऐसे डॉक्यूमेंट को जो हाउस में ले किया जा चुका है, इसमें क्या है?
मैं अध्यक्ष जी,
प्रोसीडिंग नहीं, उसी उसी को उन्होंने बताया, उस प्रतिवेदन से कोट कर रही है।
मैं चाहूंगी प्रधानमंत्री तवज्जो दें।
What can I do? नहीं, ये तो आजादी है, ये कोट कर सकते हैं, क्या रोक सकते?
प्राइम मिनिस्टर जी, मैं आपका I will draw your kind attention Mister Prime Minister.
नहीं नहीं, आप कोई रूल बताइए ना जिससे वो नहीं कोट कर सके, मैं उनको रोक दूंगा। आप बताइए कोई कानून।
मैं आपके दल की बात कर रही हूं। The honourable Prime Minister, I would like to draw your attention please. मैं देवेगौड़ा जी, सोमनाथ चटर्जी और चतुरानंद मिश्र को सुनाकर दोबारा कहना चाहूंगी, मेरी पार्टी का पॉलिसी था भारतीयों के लिए खोल दो, फॉरेनर्स के लिए मत खोलो, लेकिन आपकी पार्टी का पॉलिसी पढ़कर सुना रही हूं। आप आप इस, नहीं, मैं तो आपके शीर्षासन की बात कर रही हूं, जो कलाबाजी खाई है सत्ता की अंधी दौड़ में, मैं उसकी बात कर रही हूं।
आपको तो you should be happy with this program. Why are you talking? Why are you concerned? How are you concerned? You are happy there.
मैं इसको केवल ये पढ़ के बता रही हूं कि सत्ता की दौड़ में मदहोश होकर आदमी इतनी उलटबाजी भी खा सकता है कि पचास साल तक जिन नीतियों को लेकर आपने राजनीति की है, आज वो राजनीति टोटल की टोटल, एब्सोल्यूट की एब्सोल्यूट आप छोड़ देंगे सिर्फ इसलिए कि सत्ता लोलुपता की दौड़ में या एंटी bjp स्टांस के अंदर आपको congress के साथ बैठना है, आपको जनता दल के साथ बैठना है। इसलिए मैं आपसे कह रही हूं अध्यक्ष जी, यहां सदन में ये छोड़ सकते हैं, लेकिन बाहर जब अपने अपने क्षेत्रों में जाएंगे इनका कार्यकर्ता इन्हें छोड़ने नहीं देगा और ये अंतर्विरोध इस सरकार को गिराने का कारण बनेंगे। रामविलास पासवान कहते, शरद यादव अभी कह रहे थे नहीं ये सरकार तो चलेगी, नरसिंह राव जी ने आज कह दिया चलेगी। अरे भाई, नरसिंह राव तो मौन साधे बैठे हैं, भूमिका निभा रहे हैं ये, और ये शरद पवार शरद पवार की भूमिका नहीं निभा रहे, ये ललिता पवार की भूमिका निभा रहे हैं। मैं भाई शरद यादव से कहना चाहूंगी,
What is objectionable in it?
Lalit Lalita Pawar,
What is objectionable in it? If, if it is her experience about him, why should you object to it?
हाँ आपका बहुत बहुत धन्यवाद चंद्रशेखर जी, आज आप बहुत सपोर्ट पे आ रहे हैं। अध्यक्ष जी, मैं अब समाप्त कर रही हूं।
अब आप कंक्लूड करिए।
मैं इसलिए भाई शरद यादव से कहना चाहूंगी कि ये प्रयोग नया नहीं है।
मैं भाई शरद यादव से केवल इतना कह रही थी, ये प्रयोग नया नहीं है, ये प्रयोग आपके गुरु राजनारायण जी पहले कर चुके हैं। बीस दिन के अंदर congress ने समर्थन वापस लिया था और मेरे आदरणीय नेता चंद्रशेखर जी बैठे हैं, चार महीने के अंदर इनसे समर्थन वापस लिया था। आप किस आधार पर विश्वास कर रहे हैं? किस आधार? आपके विश्वास का कोई आधार होना चाहिए। इतिहास से भी कुछ नहीं सीखा। और, और मैं congress की बात क्या करूं, मैं और मैं congress की बात क्या करूं, मैं तो भाई शरद यादव से ही पूछूंगी कि भैया अपने समाजवादियों का इतिहास भी तो है। अभी कह रहे थे शरद यादव, डॉक्टर लोहिया यहां पर थे, डॉक्टर लोहिया थे। समाजवादियों के पास तो डॉक्टर लोहिया की दो रेडीमेड उक्तियां सरकार बनाने और सरकार गिराने के लिए हर समय मौजूद हैं। पहली, डॉक्टर लोहिया ने कहा था congress को हराने के लिए शैतान से भी हाथ मिलाना चाहिए, और दूसरी कहे थे डॉक्टर साहब, सुधरो या टूटो। तो अध्यक्ष जी, अब तो congress को congress की जगह भाजपा को फ्रेम में रखकर शैतान से हाथ मिलाने की वकालत कर रहे हैं शरद जी। मगर थोड़े दिन की बात है, जब होगा सुधरो या टूटो, और हो भी क्यों नहीं शरद यादव, बहुत सही बात है। पैंसठ लाख वाले मंत्रिमंडल में और तीन लाख वाले बंडल में तो क्यों नहीं बोलेंगे, क्यों नहीं बोलेंगे? निश्चित तौर पर चंद दिनों की बात है, जब ये होगा सुधरो या टूटो। इसलिए मैं एक बात कहकर अपनी बात समाप्त करना चाहूंगी अध्यक्ष महोदय, कि ये जो ये जो कहा जा रहा है, कहा जा रहा है कि सरकार पांच साल चलेगी, पांच साल चलेगी, नहीं अध्यक्ष जी, this political orchestra will disperse even before the show begins. They are so used to singing their own tunes. ये जो एक सामूहिक मंडली एक समूह गीत गाने के लिए आई है, ये अपना अपना राग अलापने के लिए इतने आदी हैं कि गीत शुरू होने से पहले ये शिराजा बिखर जाएगा। लेकिन हाँ, जितने दिन ये देश आपके हाथ में रहे, ईश्वर इस देश की रक्षा करे, ये प्रार्थना करते हुए मैं विश्वास मत का विरोध करती हूँ।